Welcome friends, आज के ट्यूटोरियल में हम बिग फ्रेंड सब्ट्रैक्शन करना सीखेंगे। अब तक हमने देखा कि हम कैसे वन टू नाइन नंबर्स को डायरेक्टली ऐड कर सकते हैं या बिग फ्रेंड की हेल्प से सॉल्व कर सकते हैं या फिर कॉम्बिनेशन प्लस की हेल्प से हम ऐड कर सकते थे। अब हम यहाँ पे बिग फ्रेंड सब्ट्रैक्शन फार्मूला से इन कैलकुलेशंस को परफॉर्म करेंगे। अब हम यहाँ पे बिग फ्रेंड सब्ट्रैक्शन फार्मूला में माइनस नाइन करना सीखेंगे। यहाँ पे हम एक चीज का ध्यान रखेंगे कि जो कॉम्बिनेशन नंबर है, बेस नंबर जो टेन है, वो यहाँ पे सेम रहेगा इस फॉर्मूला में। जैसे हम सपोज यहाँ पे करना चाहते हैं nine minus nine, nine minus nine के लिए पहले हम यूनिट रोड पे नाइन वैल्यू सेट करेंगे। नाइन वैल्यू सेट करने के लिए फाइव अपर बीट को नीचे मूव करेंगे, नीचे से फोर बीट्स को ऊपर की तरफ मूव करेंगे, ये हो गया नाइन। अब हम नाइन में से नाइन को माइनस करना चाहते हैं तो हम सिंपली फाइव अपर बीट को ऊपर की तरफ मूव करेंगे और जो लोअर बीट्स है इन्हें नीचे मूव कर देंगे। ये हो गया जीरो, क्योंकि nine minus nine is equal to zero. यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो जीरो आंसर शो हो रहा है और यहाँ पे हम नाइन माइनस नाइन जो कैलकुलेशन है इसे हम डायरेक्टली परफॉर्म कर सकते हैं, क्योंकि नाइन में से नाइन बीट्स माइनस करने के लिए हमारे पास बीट्स अवेलेबल है। अब हम सपोज नेक्स्ट करना चाहते हैं ten minus nine. Ten minus nine करने के लिए पहले हम ABACUS बोर्ड पे टेन वैल्यू सेट करेंगे। टेन वैल्यू सेट करने के लिए टेन रोड से जो टेन हमारी लेफ्ट वन रोड है यूनिट रोड से, इसे हम यहाँ से हम एक बीट को ऊपर की तरफ मूव करते हैं। यहाँ पे वैल्यू सेट हो चुकी है टेन। अब हम टेन में से नाइन को माइनस करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम ऑपोजिट फॉर्मूला यूज करेंगे, जो कि बेस नंबर को जब हम माइनस करेंगे और नाइन का जो फ्रेंड है वन उसे हम ऐड करेंगे तो हमारे पास जो फॉर्मूला बनेगा बिग फ्रेंड सब्ट्रैक्शन माइनस नाइन का वो है minus ten plus one. Minus ten करने के लिए हम टेंस रोड पे जाते हैं, ये जो बीट ऊपर ऊपर की तरफ है इसे हम माइनस कर देंगे, नीचे की तरफ मूव कर देंगे, ये हो गया माइनस टेन। अब हमें करना है प्लस वन। प्लस वन करने के लिए हम यूनिट रोड पे जाएंगे, यहाँ से लोअर बीट्स में से वन बीट को ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो आंसर आ चुका है वन, क्योंकि ten minus nine is equal to one आप देख सकते हैं। अब हम रीसेट करते हैं बीट्स को। नेक्स्ट हम करना चाहते हैं eleven minus nine. Eleven minus nine करने के लिए टेंस रोड से वन बीट को ऊपर मूव करेंगे और यूनिट रोड से एक बीट एक बीट को ऊपर की तरफ मूव करते हैं, वैल्यू होगी इलेवन। आप देख सकते हैं इलेवन में हमें अब नाइन माइनस करना है तो हम यहाँ पे अगेन सब्ट्रैक्शन फार्मूला यूज करेंगे बिग फ्रेंड का।
जो हमारे पास है minus ten plus one. Minus ten करने के लिए टेंस रोड से बीट को नीचे मूव करेंगे और प्लस वन करने के लिए यूनिट रोड में वन बीट को तीनों बीट्स में से एक बीट को ऊपर की तरफ मूव कर देंगे। ये हो गया प्लस वन, तो आंसर आ चुका है टू, क्योंकि eleven minus nine is equal to two. यहाँ पे हम एक हमेशा एक चीज का ध्यान रखेंगे कि जब भी हम ये बिग फ्रेंड का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो हम लेफ्ट हैंड की इंडेक्स फिंगर और राइट हैंड के थंब का यूज करेंगे। अब हम नेक्स्ट करना चाहते हैं ट्वेल्व माइनस नाइन। पहले वैल्यू सेट करेंगे ट्वेल्व। ट्वेल्व वैल्यू लेने के लिए पहले हम टेंस रोड पे वन बीट को ऊपर की तरफ मूव करेंगे और यहाँ से यूनिट रोड से टू बीट्स को ऊपर मूव करेंगे, वैल्यू होगी ट्वेल्व। ट्वेल्व में से नाइन को माइनस करना है तो हम यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई करेंगे minus ten plus one. Minus ten करने के लिए टेंस रोड से बीट को मूव डाउन करेंगे, प्लस वन करने के लिए हम यूनिट रोड पे वन बीट को ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा थ्री, क्योंकि twelve minus nine is equal to three. Now reset the beats. Next हम करना चाहते हैं थर्टीन माइनस नाइन। पहले वैल्यू सेट करेंगे थर्टीन। थर्टीन वैल्यू सेट कर हम कैसे करेंगे, पहले हम टेन रोड पे जाएंगे, यहाँ से वन बीट को ऊपर की तरफ मूव करेंगे, ये हो गया टेन। अब हम थ्री बीट्स को यहाँ पे ऊपर की तरफ मूव करेंगे यूनिट रोड पे, तो वैल्यू हो गई थर्टीन। थर्टीन में नाइन को माइनस करना है थर्टीन में से, तो हम यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई करेंगे बिग फ्रेंड सब्ट्रैक्शन का, जो हमारे पास गिवन है minus ten plus one. Minus ten करने के लिए टेंस रोड से बीट को मूव डाउन करेंगे, प्लस वन करने के लिए यूनिट रोड पे वन बीट को ऊपर मूव करेंगे, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा फोर, क्योंकि thirteen minus nine is equal to four. Now reset the beats. Next हम करना चाहते हैं फोर्टीन माइनस नाइन। यहाँ पे हम ये कैलकुलेशन को परफॉर्म नहीं करेंगे क्योंकि फोर्टीन माइनस नाइन करने के लिए हम बिग फ्रेंड फार्मूला यूज नहीं कर सकते, इन्हें हम आने वाले ट्यूटोरियल में समझेंगे। नेक्स्ट हम करते हैं fifteen minus nine. Fifteen minus nine करने के लिए पहले वैल्यू सेट करेंगे फिफ्टीन, टेन वन बीट को ऊपर मूव करेंगे, फाइव जो अपर बीट है यूनिट रोड में इसे मूव डाउन करेंगे तो हमारे पास वैल्यू होगी फिफ्टीन। फिफ्टीन में से नाइन को माइनस करने के लिए यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई करेंगे minus ten then plus one. आप देख सकते हैं आंसर आ चुका है सिक्स, क्योंकि fifteen minus nine is equal to six. Now reset the beats. Next हम करना चाहते हैं sixteen minus nine. Sixteen value set करने के लिए टेन, टेन बीट को ऊपर मूव करेंगे, यहाँ से वैल्यू सेट सेट करेंगे यूनिट रोड पे सिक्स, तो हमारे पास वैल्यू है सिक्सटीन। तो हम अब हम नाइन को माइनस करना चाहते हैं, यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई करेंगे minus ten then plus one, तो आंसर आ गया सेवन। आप देख सकते हैं।
Now reset the beads. Next हम परफॉर्म करना चाहते हैं 17 माइनस नाइन। 17 सेट करने के लिए पहले हम यहाँ पे टेंस रोड पे जाएंगे, वन बीट को ऊपर मूव करेंगे और यहाँ से सेवन बीट सेट करेंगे। 17 में से 9 को माइनस करना है, अगेन वही formula minus ten then plus one. Now answer is eight. आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब हम करते हैं 18 माइनस नाइन, पहले रीसेट करते हैं बीट्स को। 18 वैल्यू सेट करने के लिए हम 10 बीट को ऊपर मूव करेंगे, एक बीट को टेंस रोड से, और यहाँ से वैल्यू सेट करेंगे 8, 8 बीट को ऊपर मूव करेंगे तो हमारे पास वैल्यू होगी 18। अब हम 18 में से 9 को माइनस करना चाहते हैं तो यहाँ पे अगेन वही फॉर्मूला यूज करेंगे बिग फ्रेंड का, minus ten then plus one. Now answer is nine, क्योंकि 18 minus nine is equal to nine. Reset करते हैं बीट्स को। नेक्स्ट हम करना चाहते हैं 19 माइनस नाइन, पहले वैल्यू सेट करेंगे 19। 19 वैल्यू सेट करने के लिए टेंस रोड से एक बीट को ऊपर मूव करेंगे और यूनिट रोड की 9 बीट्स को यहाँ पे सेट करेंगे तो हमारे पास वैल्यू होगी 19। 19 में से हम देख सकते हैं कि हमारे पास 9 बीट्स माइनस करने के लिए अवेलेबल हैं, तो यहाँ पे हम ये कैलकुलेशन को डायरेक्टली परफॉर्म करेंगे, कोई भी बिग फ्रेंड या स्मॉल फ्रेंड फार्मूला नहीं अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे हम इन बीट्स को यहाँ से माइनस कर देते हैं तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 10। आप देख सकते हैं। Now reset the beads. Thank you.